हेलो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो भी आपके supplement आया है ना प्रोफेशनल एग्ज़ाम के लिए, csprofessional एग्ज़ाम के लिए जून 2021 का, उसका हम सब्जेक्ट डिस्कस करेंगे rcd, resolution of corporate dispute module 2 का पेपर 6 आज हम डिस्कस करेंगे। इसमें क्या चेंजेस आए हैं इसके आज हम 2 चैप्टर्स कवर करेंगे। The first chapter is corporate dispute and the second one is fraud under companiesact and IPC. Okay, तो हम स्टार्ट करते हैं कि इसमें क्या चेंजेस आए हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में बता दूं कि हम इसमें सारे चेंजेस कवर करेंगे, supplement के जितने आए हैं सारे चैप्टर के वन बाय वन। ओके, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं corporate dispute से। तो इसमें पहला चेंज ये है कि, आ, आपका जो सेक्शन 9 था ऑफ कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020, तो सबसे पहले एक चीज़ क्लियर कर लो कि कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 का ये सेक्शन 9 है, ठीक है, ये कंपनीज एक्ट 2013 का नहीं है। तो ये जो सेक्शन 9 है कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट का, इसने चेंज किया सेक्शन 56 सब सेक्शन 6 जो है हमारे कंपनीज एक्ट 2013 को। 56(6 क्या बोलता है about transfer and transmission of securities. आपको पता हो, अगर आपने सेक्शन 56 सब सेक्शन 6 पढ़ा हो तो उसमें होता था कि अगर आप transfertransmission कर रहे हैं तो उसमें अगर आप 56 सबसेक्शन 1 से लेकर 56 सबसेक्शन 5 तक आप किसी भी प्रोविज़न को अगर आप डिफ़ॉल्ट करते हैं कंप्लाई करने में, अगर आप उसको कंप्लाई नहीं कर पाते तो उसमें था कि वो पनिशेबल विथ फ़ाइन होगा, ठीक है। ये तो आपको पता होगा, कंपनी पे था 25,000 से 5 लाख तक और ऑफिसर इन डिफ़ॉल्ट पे था 10,000 से 1 लाख तक, ठीक है। तो कुल मिला के ये था ओल्ड प्रोविज़न। अब न्यू प्रोविज़न क्या इन्होंने कर दिया है, न्यू प्रोविज़न में हुआ है कि अगर अब आप 56 सबसेक्शन 1 से 56 सबसेक्शन 5 को कंप्लाई नहीं कर पाते तो अब company and officer in default दोनों पे, मतलब आप दोनों के लिए अलग-अलग आपको, अ, फाइन्स देखने की ज़रूरत नहीं है, दोनों के लिए आपको जो है अब लायबल टू पेनल्टी है, वो कितनी है, 50,000। यानी कि फर्स्ट डिफरेंस क्या है कि पहले जो था लायबल नहीं था, पहले जो था पनिशेबल विथ फाइन था, अब लायबल टू अ पेनल्टी है। यानी कि पहले क्रिमिनल नॉन कंप्लायंस था, अब सिविल नॉन कंप्लायंस बना दिया है, ठीक है। तो बस एक छोटा सा चेंज हुआ है। अब आपको नॉर्मल क्रक्स देती हूँ, इस पॉइंट में आपको सिर्फ ये याद रखना है कि अब अगर आप 56 सबसेक्शन 6 में पेनल्टी learn करते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ याद करनी है कि दोनों के लिए, कंपनी के लिए एंड ऑफिसर इन डिफ़ॉल्ट के लिए पेनल्टी कितनी हो गई है, 50,000। डन।
ओके, अब नेक्स्ट चेंज पे चलते हैं। नेक्स्ट जो सेकंड चेंज आया है आपका इसी चैप्टर में, वो आया है section 10 of the companies amendment act 2020 से, ठीक है। तो फिर मैं आपको बता दूं, ये जो सेक्शन 10 है ये कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट का है, ना कि companiesact 2013 का। तो ये जो सेक्शन 10 है इसने चेंज किया 59(5 ऑफ companiesact 2013, ठीक है। सेक्शन 59 सबसेक्शन 5 किससे डील करता है? Rectificationofregisterofmembers. आपको पता होगा कि rectificationofregisterofmembers कहता है कि मान लीजिए कि किसी का नाम गलती से रजिस्टर में ऐड हो गया, किसी का नाम ओमिट हो गया, ठीक है, तो मतलब आपको रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में लेके अगर आपको कोई चेंज करवाना है तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, पता है ना। तो इसमें क्या होता था, इसमें पहले होता था कि अगर आपने 59 सेक्शन को कंप्लाई करने में, आ, डिफ़ॉल्ट कर दिया, ठीक है, क्योंकि इसमें ये होता था कि आप रेक्टिफिकेशन के लिए अप्लाई करते थे, फिर एन सी एल टी भी कुछ ऑर्डर्स देता था, तो अगर कंपनी ने वो कंप्लाई करने में डिफ़ॉल्ट कर दिया तो पहले होता था कि कंपनी पे लगेगा punishable with fine 1 lakh to 5 lakh and officer in default पे होता था 1 लाख टू 3 लाख, ओके, और ऑफिसर इन डिफ़ॉल्ट पे 1 साल की इम्प्रिजनमेंट भी थी। बट अब छोटी सी चीज़ आपको याद रखनी है, कोई पनिशेबल विद फाइन कंपनी पे कितना है, ऑफिसर इन डिफ़ॉल्ट पे कितना है, याद नहीं करना। क्रक्स ये है कि पहले ये जो पेनल्टी दिया आप पनिशेबल विद फाइन दे रखा था, अब इसको ओमिट कर दिया है, अब इस सेक्शन को ओमिट कर दिया है। इसमें कोई भी जो पीनल प्रोविजन थे डिफ़ॉल्ट करने के वो जो है वो ओमिट हो गए हैं। फाइन, तो इस चैप्टर के दो चेंज आपको मैं फिर learn करवा देती हूँ। एक चेंज आया है 56 सबसेक्शन 6 में, एक चेंज आया है 59 में। ओके, 56 में company plus officer in default दोनों पे लायबल टू पेनल्टी है 50,000 की। एंड सेक्शन 59 में सीधी सी चेंज है कि इसमें जो भी पीनल प्रोविजन था उसको ओमिट कर दिया गया है। Fine, this is all about corporate dispute. Okay okay, move on to the next chapter. Next chapter कौन सा? Fraud under companies act and Indian penal code 1860, ठीक है। इसमें दो चेंजेस हैं। पहला चेंज है कि section 30 ऑफ companiesact 2020, इसने चेंज किया सेक्शन 143 सब सेक्शन 15 ऑफ द companiesact. तो सेक्शन 143 सब सेक्शन 15 डील करता है power and duty of auditor की, आ, जो है ऑडिटर की क्या ड्यूटीज़ रहती हैं। तो अगर आपने पढ़ा हो ये सेक्शन तो आपको पता होगा कि ऑडिटर पे रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कंपनी में कोई भी फ्रॉड चल रहा है तो वो उसकी रिपोर्टिंग करता है। फाइन, तो इसमें एक, आ, थ्रेशोल्ड भी थी कि अगर जो फ्रॉड है उसका अमाउंट 1 करोड़ से कम है तो आप रिपोर्ट करते होते थे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को या ऑडिट कमेटी को। अगर 1 करोड़ से ज़्यादा है तो आप रिपोर्ट करते होते थे सेंट्रल गवर्नमेंट को। फाइन, तो अब इसमें एक छोटा सा चेंज ये कर दिया है कि पहले होता था कि अगर उसने फ्रॉड को रिपोर्ट नहीं किया, ठीक है, तो उस पर फ़ाइन लगता था कितना, 1 लैक्स टू 25 लैक्स। तो अब न्यू प्रोविज़न में इन्होंने चेंज कर दिया है कि अगर किसी ने अब कंप्लाई नहीं किया तो इसमें बाइफर्केशन कर दिया है। अगर जो कंप्लाई नहीं किया वो लिस्टेड कंपनी थी तो उसमें लायबल टू पेनल्टी होगी 5 लैक्स की, और अगर अनलिस्टेड कंपनी थी या एनी अदर कंपनी थी तो उसमें लायबल टू पेनल्टी होगी 1 लाख रुपीज़ की। ठीक है, कुल मिला के पहले होता था कि पहले आपको नहीं पता होता था कि अगर मैंने ये प्रोविज़न कंप्लाई नहीं किया तो मेरे पे लगेगा, लग सकता है 1 लाख और विच में एक्सटेंड टू 25 लाख। तो उसमें कोई फिक्स्ड अमाउंट नहीं था, 25 लाख तक था, कुछ भी लग सकता था, 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख। बट अब यहाँ पे इन्होंने फिक्स्ड कर दिया है अमाउंट। अगर लिस्टेड कंपनी है तो 5 लाख लगेगा और एनी अदर कंपनी है तो 1 लाख लगेगा। ओके, ये सबसे पहला चेंज इस चैप्टर का था। ठीक है, मुश्किल तो नहीं था। सेकंड चेंज ये था, सेकंड चेंज आपका एग्जाम में नहीं आएगा बट फॉर द सेक आप सुन लीजिए। सेकंड चेंज आपका है कि आ, पहले होता था कि सेबी में, securities exchange board of India में prohibition of fraudulent and unfair trade practices relating to security market, इसमें आपको ये चीज़ डिफाइन करनी पड़ती थी। इसमें एक एक्सप्लेनेशन ऐड हुई है, उस एक्सप्लेनेशन में आपको जो है ये बताया गया है कि किसको आप manipulative, fraudulent and unfair trade practice मानोगे सिक्योरिटी मार्केट में, मतलब उसको क्लियरली डिफाइन किया हुआ है। तो इट इज़ क्लैरिफाइड दैट, ये लिखा हुआ है कि इट इज़ क्लैरिफाइड दैट कोई भी एक्ट डाइवर्जन की, मिस यूटिलाइजेशन की या फिर सिफनिंग ऑफ असेट्स की या अर्निंग की ऑफ द कंपनी जिसकी सिक्योरिटीज़ लिस्ट है, कुल मिला के बात आ गई कि सिक्योरिटीज़ जिसकी लिस्ट है यानी कि लिस्टेड कंपनी की, अगर ऐसा कुछ करते हो आप जिसका इफ़ेक्ट जो है किस पे पड़ेगा कि आप डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कंपनी के सिक्योरिटीज़ के प्राइस को मैनिपुलेट करना चाहते हो, ठीक है, तो इस प्रैक्टिस को हम मानेंगे prohibition of fraudulent and unfair trade practices. कुल मिला के इसमें ऐसा कुछ था नहीं, इसमें जस्ट एक्सप्लेनेशन ऐड करके आपको क्लेरिफिकेशन दी गई है। डाइवर्जन का मतलब होता है कि आपने फंड्स को डाइवर्ट किया, कंपनी की असेट्स को डाइवर्ट कर रहे हो और जिस पर्पस के लिए आपने उसको लिया था आप उसके अलावा किसी और पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो। मिस यूटिलाइजेशन होता है कि गलत तरीके से यूज़ करना। सिफनिंग ऑफ असेट्स का मतलब होता है कि इधर उधर असेट्स को लेके जाना, पर्पस उसका डिफीट करना, ठीक है। अगर आप ऐसी कोई प्रैक्टिस को फॉलो कर रहे हो तो उसको आप कंसीडर करोगे prohibition of fraudulent and unfair trade practices. Fine. इस चैप्टर में दो चेंजेस थे।
फर्स्ट चेंज था आपका ऑडिटर की जो पनिशमेंट थी उससे रिलेटेड, अगर उसने फ्रॉड को रिपोर्ट नहीं किया, ठीक है। और सेकंड ये एक्सप्लेनेशन ऐड हुई है। तो इन दोनों चैप्टर के चेंजेस आज हमने कवर कर ली हैं, first corporate dispute and second fraud. तो नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे चेंजेस रेगुलेटरी एक्शन चैप्टर के। ओके, इस वीडियो के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और चेंजेस के साथ। Okay, bye bye, subscribe the channel.